नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh Ki Jaan Hamare Kisan चैनल पर। किसान भाइयों, हमारी जो मुहिम चली आ रही कि अब किसान भी बनेगा आत्मनिर्भर, उसी दिशा में एक कड़ी और जोड़ते हुए मैं लहसुन फसल की आप लोगों को पूरी जानकारी दे रहा हूँ। देखिए, मैंने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला था, उसमें आप लोगों को बताया था कि मैं लहसुन की पूरी संपूर्ण जानकारी दूंगा, 20 से 30 दिन की, 45 से 50 दिन के आगे, 60 से 70 दिन के आगे जब हार्वेस्टिंग होगी तब तक की जानकारियाँ। तो दोस्तों, उसी वादे के अनुसार मैं आप लोगों को आज कुछ किसान भाइयों को क्या है कि कमेंट्स आ रहे थे कि हमारी फसल है वो 45 से 50 दिन की होगी या ऊपर होगी, तो उसकी जानकारी दीजिए। तो देखिए, मैं तो मेरा तो ये जो लहसुन है ये अभी लगभग 30 से 35 दिन का हुआ है, लेकिन वो 30 से 35 दिन, 25 दिन या 45 से 50 दिन, मैं जो जानकारी दूंगा वो सभी स्टेज के ऊपर जानकारी होगी। वो आप जो आ, काम करोगे, मैं जो बताऊंगा उसका आप लोगों को 100% रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मैं जो जानकारियाँ देता हूँ वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर देता हूँ। मैं किसी की कही सुनी बातों में नहीं जाता हूँ। मैं खुद अपना पूरा जब एक्सपीरियंस ले लेता हूँ किसी फसल में, मैं एक खेत में 3 तरह के डेमो लगाता हूँ खुद स्वयं, कि इस हिस्से के अंदर ये चीज़ डाली, दूसरे हिस्से में फला चीज़ डाली, तीसरे में फला चीज़ डाली, फिर देखता हूँ मैं कौन सा ज़्यादा कारगर साबित हुआ है। तो जो ज़्यादा कारगर साबित हुआ है वही मैं किसानों को अनुभव शेयर करता हूँ। तो दोस्तों, जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों को हमारी जानकारियाँ मुहैया हो। तो दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को बताता हूं कि अभी लहसुन की फसल है वो प्राइमरी स्टेज में, कहीं पे कहीं पर सेकेंडरी स्टेज में हो चुक आ चुकी है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी स्टेज, प्राइमरी स्टेज में अपन को वेजिटेटिव ग्रोथ है वो बढ़ानी है। जितने ज़्यादा वेजिटेटिव ग्रोथ बढ़ेगी उतना समझो उत्पादन ज़्यादा निकलेगा। ये तो आप लोगों को पता ही बेसिक नॉलेज है और इनको याद रखा भी कीजिए। आप हर समय हर फसल में दूसरों पर निर्भर मत रहा कीजिए। अब के दफ़ा जो आप फसल में काम कर रहे हो, आपके फसल में कौन-कौन से इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, फंगिसाइड या खाद, उर्वरक, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से काम ज़्यादा कर रही है, आप उनको याद कर लो, अपने दिमाग में बैठा लो या अपने पेन कॉपी लेकर लिखते रहो और वही अगले साल आप अपने खेतों में यूज़ कीजिए। इससे क्या होगा कि आप लोगों को दूसरे पर निर्भर नहीं होना पड़ेगा, आप स्वयं खुद डॉक्टर बन जाओगे, आप खुद स्वयं कृषि वैज्ञानिक बन जाओगे अपने अनुभव का आधार पर। तो अब ज़्यादा बात को न बढ़ाते हुए, थोड़ा वीडियो बड़ा होगा दोस्तों, वीडियो तक पूरे वीडियो में आप रुकना, इसको देखना, आपको आखिरी टाइम तक जानकारियाँ मिलती रहेगी। मेरे वीडियो का यही एक हिसाब है कि लास्ट टाइम तक भी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मिलेगा पक्का, स्किप करके मत भाग जाना। तो दोस्तों अभी अपन को प्राइमरी स्टेज में लहसुन की ग्रोथ को बढ़ाना है। लहसुन की ग्रोथ कैसे होगी? इसकी जड़ों का विकास होगा तब ये ग्रोथ करेगी। ये तो आप लोगों को भी पता है कि जब कोई बच्चा जन्म लेता है अब वो कुपोषित पैदा होता है, क्योंकि माँ के पेट में अगर उसको कंप्लीट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं मिले, पोषक तत्व नहीं मिले, तो बच्चा कुपोषित पैदा होता है। और जिन बच्चों का पूरा वजन लेके जो बच्चे पैदा होते हैं उनको ये समझ लीजिए पूरे पोषक तत्वों की पूर्ति उनको माँ के पेट में हो चुकी होती है। तो वही कहानी हमारी फसलों में है। ये धरती हमारी माता है, इसमें अगर हमारी उर्वरा शक्ति है ज़मीन में जो हमने बना रखी है, पहले तो आप सबसे पहले देसी खाद का प्रयोग किया करो अपने खेतों में। जितना देसी खाद का प्रयोग करोगे, देसी खाद में साले सड़े गले गोबर के खाद में कंप्लीट माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो दोस्तों अभी बात अपन करते हैं फसल में जो हो गया वो तो ठीक है, किसी ने डाला किसी ने नहीं डाला, तो अब अपन को क्या करना है, अब अपन करते हैं इसमें एक प्रबंधन। मैं आप लोगों को एक ऐसी जानकारी दूंगा, आप लिख लीजिए। सबसे पहले आप निराई गुड़ाई कीजिए। निराई गुड़ाई लहसुन की फसल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। निराई गुड़ाई करने के बाद आप दो चीज़ बाज़ार से लेके आइए, एक तो माइकोराइजा और एक ह्यूमिक एसिड। इन दोनों का काम फसल में बहुत ही गजब काम होता है। माइकोराइजा काम करती जड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाव करना, एक जड़ से पांच जड़ दस जड़ बनाना, एक तरह से एक जाल बिछा देता है। ये बैक्टीरिया होते हैं। इसकी मात्रा में मैं आपको बताऊं तो एक एकड़ में डेढ़ सौ ग्राम, लेकिन लाना किसी बढ़िया कंपनी का, क्योंकि आजकल बाज़ार में काफ़ी कंपनियों का माइकोराइजा आ रहा है। तो आप देख लीजिए या अड़ोस पड़ोस में देख लीजिए, किसी किसान भाई ने डाला हो, उसका अच्छा काम किया हो, तो अपने विवेक से काम लीजिए। कोई बढ़िया कंपनी का माइकोराइजा लाइए डेढ़ सौ ग्राम पर एकड़ के हिसाब से, और ह्यूमिक एसिड चार से पाँच किलो, इन दोनों को आप ले आइए निराई गड़ाई कर कर। और जब खाद दोगे आप, इसमें आप डीएपी लो, यूरिया लो, और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अगर आपने नहीं डाले हैं तो दस किलो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी ले सकते हो। सागरिका ले, इफ्को की सागरिका ले सकते हो, उत्तम के संपूर्ण ले सकते हो, या और भी बाज़ार में आ रही है वो ले सकते हो। तो इनको सबको एक जगह मिला के उसी में डेढ़ सौ ग्राम माइक्रोराइजा डाल लीजिए आप, ह्यूमिक एसिड भी डाल लीजिए और इसको फेंक के और पीछे सिंचाई चालू कर दीजिए। हाँ, खाद आप डालते हो तो खाद और ये जो मैं आप लोगों को बताया है वो इतने ही खेत में डालिए, उस दिन जितने में आप सिंचाई कर सको। आप ऐसा नहीं कि अपना पाँच एकड़ का खेत है एकदम फेंक के और फिर सिंचाई हो रही है उसकी चार से पाँच दिन तक, तो उसमें आपका काफ़ी जो है ना वेस्टेज होगी। वो जो अपन ने खाद डाले हैं या कोई भी वो माइक्रोराइजा तो बैक्टीरिया होता है, वो धूप से ख़राब भी हो सकता है, ऐसा कुछ होगा तो वो क्या होगा, निराई गुड़ाई की वजह से नीचे जड़ों में चला जाएगा। फिर देखिए आपका माल इसका एक सप्ताह में इसकी जड़ों का विकास बहुत तेज़ी से होगा। ह्यूमिक एसिड फिर क्या काम करेगा, दूसरी बात पाते हैं ह्यूमिक एसिड अपन क्यों डाल रहे हैं। ह्यूमिक एसिड है वो जब माइक्रोराइजा जड़ों को विकास कर देगा तो ह्यूमिक एसिड नीचे से जितने भी पोषक तत्व अपनी मिट्टी के अंदर पड़े हैं उनको नीचे से ग्रहण करने की क्षमता बढ़ा देता है पेड़ में, पौधे में। तो क्या है अक्सर अपन देखते हैं कि यार हम काफ़ी खाद डाल रहे हैं, हर सिंचाई के साथ खाद डाल रहे हैं, कंप्लीट माइक्रोन्यूट्रिएंट डाल रहे हैं, लेकिन फिर भी फसल ग्रोथ नहीं कर रही। उसमें कारण यही होता है कि पौधे की जो क्षमता होती है पोषक तत्वों को ग्रहण करने की, वो कम हो जाती है। तो वो humic acid plus amino acid दोनों ये बहुत अच्छे से काम करेंगे। काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनियों का आ रहे हैं ये दोनों प्रोडक्ट। मैं नाम तो किसी का बताना नहीं चाहता हूँ, आप खुद अपने विवेक से काम कर लीजिए या कमेंट में कमेंट कर दीजिए, मैं आप लोगों को बता दूंगा। ऐसी बातें भी नहीं है दोस्तों, मैं तो यही चाहता हूँ किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा भला हो, तो ये काम कर लीजिए। दूसरी बात, आप कारटेप, इसी के साथ कारटेप भी दे सकते हो, या फिर क्लोरो चलाइए पानी के साथ, एक सिंचाई छोड़ के एक सिंचाई में क्लोरो या कारटेप ये चलाते रहिए। और जिन किसान भाइयों को पत्तियां नीचे से पीली हो रही है और ऊपर से हरी है तो उसमें आप एन पी के उन्नीस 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 डाल सकते हो, या जिसकी ग्रोथ अच्छी हो रही है, फसल बढ़िया है, पैंतालीस पचास दिन पर आप जीरो बावन चौंतीस इसका स्प्रे कर दीजिए। पैंतालीस से पचास दिन पर आप जीरो बावन चौंतीस का एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर दीजिए। उससे क्या होगा कि इसके तनों का विकास है वो अच्छे से हो पाएगा। तने हैं पैंतालीस से पचास दिन बाद ये समझ लीजिए तने हैं अपनी वो पूरे जो अपन ने नीचे ज़मीन में डाला है, जितने भी पौधों ने बनाया है, अपन जो फोटोसिंथेसिस क्रिया होती है, फिर उस तने का विकास होने लग जाता है। इससे यूँ मोटा होता चला जाता है, जितना ज़्यादा तना मोटा होगा बाद में उसका जो बल्ब का साइज़ है लहसुन का वो मोटा होता चला जाएगा। दोस्तों अभी आप ये काम कर लीजिए, उसके बाद में भी दो तीन दिन बाद इसमें कौन से इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड या फिर फंगिसाइड डालने हैं, क्योंकि इसमें थ्रिप्स के प्रकोप भी होगा, ऊपर से ओस आ रही है तो इसमें फंगिसाइड की प्रॉब्लम भी आएगी, फंगस भी लगेगी जिससे कि पीलापन होता है। तो इसके बारे में मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा बहुत अच्छे से। तो किसान भाइयों बात अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।